वेल्कम तो मैं चैनल नरू जाटा ब्लाग टाटा मोटर अपनी पॉपुलर स्रॉब कॉम्पेक्ट सुवी नेक्सोन का फेसलिफ्ट वर्जन बहुत ही जल्दी भारत्य बजार में उतारने वाली है जो कि टाटा हेरियर की तरह ही इंपक्ट डिजाइन 2.0 लेंग्वज को सपोर्ट करेगी और इस लेंग्वज के आधार पे इसके फ्रेंट रियर साइट एंड इंटीडियर में काफी सारे बद्लाव आपको देखने को मिलेगा अगर हम फ्रेंट प्रॉफाइल की बात करें तो यहां पे हैट लैंप यूनिट काफी चेंज्ड मिलेगी करेंट मॉडल से इसमें जियारल एंड प्रजेक्टर हैट टैंप आपको डिफरेंट डिजाइन में प्रॉबाइट की जाएगी जस्ट उसके नीचे फॉग लैंप हाउसिंग भी आपको टाटा हैरेर से मिलता जुलता यहां पे प्रॉबाइट की जाएगी यहां पे आटमेटिक हैट लैंप्स एंड रेंज सेंसिंग वाइपर जैसे फीचर्स फेसलिफ्ट वर्जन में दी जा सकती है जो कि करन्ट मॉडल में आपको नहीं मिलती है अब त प्रॉफाइल की अगर हम बात करें तो यहां पे ज्यादा कुछ चेंजेज आपको देखने को नहीं मिलेगी वहीं इसके जहां पे कूपे डिजाइन है नैक्सोन की वहां पे टाटा हैरेर की तरह ही आपको फ्लोटिंग रूप डिजाइन देखने को मिल सकती है और जिसमें हैरेर की तरह ही आपको नैक्सोन की एंबॉसिंग देखने को यहां पे मिल सकता है रियर प्रॉफाइल के अगर हम बात करें तो टाटा हैरेर के तरह ही फेस डिप्टेट नैक्सोन में टेल लैम आपको LED प्रॉबैट की जाएगी सेम डिजाइन में जैसे के आने वाली फेस डिप्ट वर्जन में ट्रूस कंट्रोर्ड की सबीधा मिलेगी स्टेरिंग वील की अगर हम बात करें तो टाटान एक्सोन के करंट वे रेंट में इस तरह का इस्टेरिंग वील आपको प्रॉबैड नहीं की गई है ये हू बहू अल्ट्रोस के its proximal steering wheel से मिलता जुलता है और जो की आने वाली facelifted version में आपको मिलने वाले है steering wheel, leather wrap, three spokes, tiltable आपको मिलने वाले है और जहां तक इसके संभावना है ये telescope भी आपको दी जा सकती है इंपोटेंटमेंट सिस्टम की अगर हम बात करें तो recently Tata Motor ने top of the line में 6.5 इंच के इंपोटेंटमेंट सिस्टम की जग़ण 7 इंच का touch screen इंपोटेंटमेंट सिस्टम अपडेट की है यही इंपोटेंटमेंट सिस्टम आने वाली facelifted version में carry forward होगी इसमें कोई भी changes नहीं होगी Safety features के अगर हम बात करें तो Tata Nexon के current version में 2 airbag आते हैं वहीं इसके facelifted version में 4 airbag आने की सम्मावना है इसके अलावा इसमें ABS with EBD, driver side and co passenger side seatbelt reminder, reverse end, front parking sensors, reverse parking camera, front end side impact beam, engine immobilizer, anti-theft device, isobic child seat जैसे safety features होगे जहां तक engine की बात करें तो Tata Nexon के facelifted version PS6 compliant वाली petrol and diesel engine के साथ आएगी जहां तक petrol engine की बात करें तो 1.2 लीटर का 3-cylinder revatron turbocharged petrol engine जो की 108.5 PSP की power 5000 rpm पे and 170 nm का peak talk जनेरीर करता है 4000 rpm जहां तक इसकी लॉंचिंग की बात करें तो ग्रेटर नोईड़ा में आई जीत होने वाले 7-12 February 2020 के जहां तक इसकी लॉंचिंग की बात करें तो को आटा एक्सपू में इसे सबसे पहले सोकेस किया जाएगा और उसके तुरंद बादी से लॉंच भी कर दिया जाएगा जहां तक फेसलिफ्टेट टाटन एक्शन के फ्राइसिंग की बात करें तो यह करंट वेरिंट से 32-35k रूबीज महेंगी होगी यही थी छोटी सी अपडेट फेसलिफ्ट टाटन एक्शन के बारे में जानकारी आपको कैसी लेगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा दोस्तों आज के लिए बस इतना ही दोस्तों मिलते एक नई वीडियो पे तब तक के लिए थैंक्यू धन्यवाद जैहिंद